अभी जब आपने पेड कर दिया पैसा, फिर मुझे बताया मेरे पैसा पेड
अपनी गलती मानता हूँ, मैं अपनी गलती मैं अपनी गलती मानता हूँ। अभी ने आपने बोला ना आपके नाम से कॉल जा रहा है वहाँ पे, वो सारे आपके सारे क्लाइंट को कैसे जान गया वो?
भाई, अब मेरा नाम सब जान गया, वो Fraud वाला, वो Fraud वाला जान गया है।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, तो स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। और आज आप देख रहे होंगे कि ये ब्लॉग शुरुआत कर रहा हूँ मैं अपने गार्डन से, क्योंकि आपने पिछले ब्लॉग में देखा कि मैं गांव आया हुआ हूँ। और मैंने अपने ब्लॉग में गार्डन में इसलिए शुरू किया कि मैंने सोचा कुछ ऑर्गेनिक चीज़ें आपको दिखाते हैं, ताकि आपको भी मन करे ये चीज़ें लगाने का। मतलब ये चीज़ें आप अगर अपने घर में लगाते हो ना तो ये काफ़ी बेस्ट होती हैं, हेल्दी होती हैं और खुद से उगाओ यार, मज़ा भी आता है। सबसे बड़ी बात ये है। ये केले का पेड़ है और इस पर केले लगते हैं, अभी फ़िलहाल तो लगे नहीं हैं क्योंकि केले का सीज़न नहीं है, इसलिए केले इस पर लगे नहीं हैं। और ये केले का पेड़ है, ये आप देख सकते हैं आम का पेड़ है, ये दशहरी आम है, काफ़ी मतलब बड़ा बड़ा फलता है। नींबू है, नींबू मतलब छोटा वाला नींबू नहीं, ये काफ़ी बड़ा वाला नींबू है जिसे आप चकोतरा कहते हैं। चकोतरा मतलब जो जो यूपी बिहार के लोग होंगे छठ पूजा पे जो बड़ा सा नींबू चढ़ता है चकोतरा, उसे ही कहते हैं। अब खेतों में आपको घर की उगाई हुई सब्जियां दिखाते हैं कुछ, जो आप अगर शहर से हो, गांव गांव के लोग तो काफ़ी बेटर जानते होंगे। आप अगर शहर से देख रहे हो इस ब्लॉग को तो आप भी ऑर्गेनिक चीज़ें उगाओ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज़मीन लो, घर कम में बनवाओ लेकिन गार्डन ज़रूर बनवाओ। ये है टमाटर का पौधा, इसमें छोटा सा टमाटर लगा भी हुआ है, आप देख सकते हो कितना क्यूट लग रहा है ये छोटा सा टमाटर। ये मिर्ची का पेड़ है, मिर्चा आप जो खाते हो ना, मिर्चा ऐसी सब्जी है जो हर सब्जी उसके बिना बेकार है। सब्जी क्या, हर खाना उसके बिना बेकार है, जो स्पाइसी खाते हैं लोग। ये बैगन का प्लांट है, ये भी एक से डेढ़ महीने में फल देने लगेगा। ये है धनिया, धनिया आप जानते होंगे, ये भी मतलब छोटे छोटे इसमें फल लगे हैं। मैं अगर दिखाऊं आपको तो इसमें छोटे छोटे फल आपको लगे हुए दिख जाएंगे। ये जो आप नारियां देख रहे हो इसमें लगे हैं लौकी या फिर कोहड़े। ये चना है, जो आप काला चना खाते हो, काफ़ी हेल्दी होता है अगर आप चना भिगो के खाते हो तो। ये काला चना है। मतलब सारी सब्जियां आपको ऑर्गेनिक मिलेंगी अगर आप खुद से लगाते हो प्लांट और खुद उसको उगाते हो। पता है उसको खाने से ज़्यादा खुशी उसको उगाने की प्रोसेस में होगी। उसको उगाने में जो मज़ा आएगा ना वो उसको खाने में नहीं आएगा। तो आप भी ऑर्गेनिक चीज़ें उगाइए। देखो एक चीज़ और बताता हूँ, ब्रश तो हर रोज़ करते हो, लेकिन जब भी ऐसी जगहों पे जाओ तो शुद्ध पेड़ के दातुन को तोड़ो और इससे दातुन करो, थोड़ा सा आपका मूड भी फ्रेश होगा और उसके बाद आप जो फील करोगे ना वो नेक्स्ट लेवल होगा। तो दातुन ज़रूर करो। दातुन को ऐसे पहले ऐसे कूचना होता है और कूचने के बाद ऐसा रगड़ना होता है, और जो फील आएगा ना वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एक चीज़ और बताता हूँ, ये जो गाड़ी दिख रही है आपको, ये दरअसल Finence हुआ था और Finence होने के बाद इसकी पहली ई एम आई आनी थी और उसके साथ एक Fraud हो गया है।
तो फाइनली चलते हैं एजेंसी पे और जिसने Finence किया था श्रीराम Finence, उससे बात करते हैं कि आखिर ऐसा क्यों, क्योंकि जिसने भी फ़ोन करके Fraud किया है ना वो एग्जैक्ट बातें बताया है जो एजेंसी वालों को या तो पता है या तो Finence करने वालों को। तो ये एक साइबर क्राइम के अंतर्गत आता है। पैसे तो सात हज़ार रुपये गए हैं, लेकिन एक बार चल के उनसे देखते हैं और बातें करते हैं कि आखिर हुआ क्या है और डाटा कैसे लीक हो गया। सबसे बड़ी बात यह है, क्योंकि देखिए एग्जैक्ट नाम नंबर तो जनरली कोई भी पता लगा सकता है, लेकिन एग्जैक्ट बातें जैसे बैंक के सिग्नेचर्स हो गए, बैंक अकाउंट किस बैंक में है, तो ये सारी चीज़ें पता लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और यही चीज़ें डाटा चोरी हुई हैं। तो एक बार चलते हैं और बातें करते हैं उनसे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है। अभी जस्ट आए हैं हीरो एजेंसी पे और बात करते हैं चल के Finence वाले से कि क्या इशू था, क्या कैसे था, अंदर चल के बात करके फिर आपको सारी डिटेल देते हैं। बात यह है ना कि वो लोकल इसलिए हम उसको कह रहे हैं कि वो जो लोकेशन मुझे बता रहा है वो एक्यूरेट लोकेशन है, समझ रहे हैं?
वो डा, भैया डाटा जब सब जा रहा है तो
तो डाटा कैसे जा रहा है? आपकी कंपनी लीक कर रही है?
अब भाई मैं कहाँ से बताऊँ कहाँ से लीक हो रहा है, क्या बताइए
नहीं, आप ये गलत बात बोल रहे हैं। डाटा तो मैं देने गया नहीं था किसी को।
वो बोल रहा है कि हम यहाँ से पूरा बायोडाटा बताए थे, हमारी कंपनी किस्त है, उनतीस तारीख को गाड़ी लिए
भाई। ये बताइए, सुनिए सुनिए, आप हमारी पूरी बात सुनिए। जब मैं आपको फेस टू फेस कह रहा हूँ भैया मुझसे बगैर पैसा किसी को मत दीजिए, आपने ऐसा क्यों किया? आप
कि मेरे नाम से कल से Fraud करना चालू कर दिया।
वो तो है ही है भैया, आपने मेरा नाम
नहीं तो तो Fraud करना तो बहुत बड़ी बात होगी ना।
एक चीज मुझे बताइए,
और दूसरी बात, ये पहली बार हमारे साथ Fraud नहीं, उससे पहले भी Fraud हो चुका है ना।
एक एक चीज एक चीज एक चीज मुझे बताइए, आपने बोला कि नहीं नहीं मेरी बात सुनिए, ये पकड़ा एक बार, एक, एक बार पकड़ा।
सुनिए, हम सारी सारी समस्या की जड़ हम ये है, मैंने जब आपको मना किया भैया आप मुझसे बगैर पैसा किसी को मत दीजिएगा, आपने क्यों दिया?
हम्म, चलिए ठीक है, मैं अपनी गलती मानता हूँ, मैं अपनी गलती मैं अपनी गलती मानता हूँ।
वो भी जब आपने पेड कर दिया पैसा, फिर मुझे बताया मेरा पैसा पेड कर
अभी ने आपने बोला ना आपके नाम से कॉल जा रहा है वहां पे, वो सारे आपके सारे क्लाइंट को कैसे जान गया?
भाई अब मेरा नाम सब जान गया, वो Fraud वाला, वो Fraud वाला जान गया है, मुझे बता रहा
वो कैसे जान गया? आप एक मिनट पकड़ा, आपके सारे क्लाइंट को कैसे जान गया?
आप ये मतलब है आपके सारे, आप ही के सारे क्लाइंट को जानता है।
आप फंसते जा रहे हैं अब।
आप मुझे खुद बता दिए हैं।
नहीं नहीं आप आप देखिए, मैं आप पे केस नहीं करूंगा, आपसे पर्सनली दुश्मनी नहीं है मेरी।
नहीं नहीं भैया देखिए, आप एफ I R करिए, नहीं एफ I R करिए कुछ करिए, लेकिन मैंने आपसे ये कहा कि भैया मुझसे बगैर पैसा किसी को मत दीजिए,
मैं एफ I R देखिए, मेरे लिए छह हजार रुपये बड़ी बात नहीं है भैया। हम्म,
और सुनिए, और दूसरी बात, दूसरी दूसरी बात जब
आपने दे दिया। मेन तो ये है
आपने ये नहीं बोला,
सुनिए, वो कल बात किया है, कल तक वो दिन में भी बात किया है, नहीं बता, जब से आपसे बात हुआ है उसके बाद वो फोन स्विच ऑफ हो गया।
भैया, वो तो हमेशा बात करता रहता है तीन चार रोज आपको मना कर दिया तो आपने ऐसा क्यों किया, एक बार बताइए।
मैं बस नहीं नहीं देखिए, मैं ठीक है, ये मेरी गलती है, मैं इस चीज को मान रहा हूं। आपसे चार पांच क्वेश्चन
आज जितने सारे सुनिए सारे कस्टमर हैं, मैं सबका डिटेल बनाया हूँ,
भैया, एक एक चीज मेरी बात सुनेंगे आप, जवाब देंगे मुझे?
क्या बताइए?
साइबर क्राइम माना जाता है कि नहीं डाटा लीक हुआ तो?
हाँ
डाटा लीक को साइबर क्राइम माना जाता है नहीं माना जाता? हम आपको बोल रहे हैं कि आपने दिया है, हमने एक बार भी बोला आपको, आपको नहीं ना बोला?
हाँ बताइए भाई, आपका कहने का मतलब यही है ना, आपने मुझे दिया, आपसे बात भी हुआ तो भैया ने बताया था कि भैया यहाँ तीन चार जगह जाते हैं सारे डिटेल, हाँ, सारे डिटेल कहाँ से लीक हुआ है, कहाँ से क्या हुआ है।
नहीं नहीं देखिए यार, हम आपको ई एम आई भरेंगे, बस हम आपसे हम्म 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 नहीं नहीं देखिए ये ये मैं नहीं जानता, मैं नहीं गया था बैंक में देने, मैं नहीं गया था आर टी ओ को देने, मैं नहीं गया था एजेंसी को देने।
ठीक है साहब, मेरे का मतलब कहने का मतलब क्या है, मैं जब आपको मैं अगला जो जो आप सब कुछ लेन देन किया है वो मना कर रहा है, आपने फिर अगला ऐसा ऐसा काम क्यों किया?
हाँ हम्म देखिए आपने मना नहीं किया था, आपने बोला था, मैं मैं भी था, मैं था कि नहीं था यहाँ?
नहीं नहीं पूछिए भैया से, वो दीपक भैया है ना, नहीं नहीं ये नेक्स्ट टाइम जब आए थे तो दीपक भैया भी बोले कि ऑनलाइन किसी को पैसा मत पे करिएगा।
हाँ
नेक्स्ट टाइम हम दोनों लोग ही आए थे, उसके बाद नहीं आए।
हाँ भैया आप मीठा उठा लेके आए थे ना, उसी दिन भी बात हुआ था, आप बगैर पूछे किसी को पैसा मत
तो उस टाइम तो मैं भी था, उस टाइम तो मैं भी था। और उस टाइम देखिए मैं एक चीज़ आपसे पूछ रहा हूँ, ये ठीक है ऑनलाइन किए हैं, गलती इनकी है, लेकिन आपने अभी जस्ट बोला कि आपने जब बात किया तो आपको आपका डिटेल हमने उसको दिया, वो आपके नाम से आपके क्लाइंट को फ़ोन करा। पहली चीज़ तो आपके क्लाइंट को सारे लोगों को वो जानता कैसे है, ये पहला पॉइंट है।
वो किसी को नहीं जानता, आप बताएंगे तब वो जानेगा।
नहीं नहीं, हम उसको आपको
हम बताएं दोबारी
हाँ
बताएं।
दोबारी हम बताएं, हाँ
नहीं वो फोन करेगा, देखिए डिटेल सब सब उन सबके पास होगा होगा श्योर है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो फोन कर रहा है कि इस नाम से मैं बोल रहा हूँ, दोबारी का मतलब गाड़ी जो लेते हैं
चलिए अब आप मुझ अब आप मुझे बताइए कि डिटेल किसको किसको दिए हैं, हम उस पर केस एफ I R करेंगे।
हैं?
आपकी कंपनी डिटेल किसको भेजती है?
मैं किसको बताऊं बताइए, मैं किसको बताऊं?
ये गलत बात है। देखिए आपको मैंने डिटेल दिया है, मैंने भैया को डिटेल देने नहीं गया था।
नहीं नहीं मैं किसको बताऊं बताइए। दादा इनसे बात हुई थी जब आए थे गाड़ी लेने भैया, मैं इनसे बोला भी था कि भैया मुझसे बगैर पैसा किसी को आप मत ऑनलाइन करिएगा या मत दीजिएगा। इन्होंने क्या किया कि ऑनलाइन पेड कर दिया Fraud लोगों को दे दिए, तब मुझे बताए पंद्रह सौ सात बजे साढ़े सात बजे यहाँ के एक
देखिए मैं भैया भैया मेरी बात सुनिए, आप आप एक ही चीज पे रट लगाए पड़े हैं। वो वो गलती मेरी है कि मैंने ऑनलाइन किया, मैं मान रहा हूं दादा गलती मेरी है।
भैया आपने जब गलती किया है तो मुझे क्यों उसमें कर रहा है जब मैं आपको मना कर रहा हूँ?
भैया भैया हम कहाँ आपको घुसा रहे हैं, हम तो आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं जिसका आप जवाब नहीं दे रहे हैं।
सवाल जवाब बात नहीं है भैया, अभी आप तो फिर ये गलत है।
देखिए मेरा डाटा लीक हुआ है, मुझे उसकी खुन्नस है,
आप सुनिए, आप डाटा लीक हुआ तो आप कंपनी में एफ I R कर दीजिए, क्या कर दीजिए।
तो वही चीज तो मैं आपसे पूछ रहा हूं ना, तो आप जवाब दीजिए ना।
मैं सुबह भी बोल रहा हूँ, अभी बोल रहा हूँ, कल भी बात हुई थी, वो भैया भी बोले थे कि आप भैया आप वो कर दीजिए, हैं कर दीजिए भैया, जब वो कर रहे हैं तो जब फ्रॉडगिरी हो रही है कहीं से तब कर दीजिए।
आपके कंपनी पे एफ I R करें ना, आपकी कंपनी पे, आपकी कंपनी पे एफ I R करें ना हम, साइबर क्राइम क्या? हाँ बिल्कुल, अभी
जब मैं अगला कह रहा है कि भैया मत करिए तो बात अलग है, फिर
आपकी कंपनी पे एफ I R हम करें, आप मान रहे हैं कि आपकी कंपनी डाटा लीक की है?
शायद शायद की होगी।
हम्म ये गलत बात है। एक बात बताइए, चलिए हम हम डाटा आपको दिए थे या किसी और को देने गए थे? हम डाटा किसको दिए थे?
ठीक है, क्योंकि जो जो लड़का जो भी किया होगा ये डाटा जहां से भी लीकेज होगा, आप कह रहे हैं कि वो कलकत्ता से उसकी आवाज आ रही है, कलकत्ता से कर रहा है तो कलकत्ता तो हम जाएंगे नहीं।
हम्म हम्म भैया कौन बोला है आपसे कलकत्ता से वो कर रहा है?
हमने कंपनी में मेल कर दिया पर पर जिले के सुनिए, पर जिले के हिसाब से एफ I R कर दिया गया। अब उसके पास जो भी डाटा पड़ा होगा उसके घर से तो छू उठा नहीं पाएंगे हम लोग।
एक महीने पहले डाटा चोरी हुआ है, मतलब आपकी कंपनी इतना स्लो एक्शन ले रही है, इतनी बड़ी कंपनी आर बी आई से अप्रूव Finence कंपनी और इतना स्लो एक्शन ले रही है।
अरे यार, आपकी कंपनी आपकी कंपनी बात कर रहे हैं, मुझको इनसे सुनिए भैया।
और अभी हम लोग निकल चुके हैं और बात करके, लेकिन बहुत ही बेतुकी तरीके से बात कर रहे थे सब, जिसका कोई मकसद ही नहीं था, कोई मतलब नहीं था यार। आप लोग अगर श्रीराम Finence से कर रहे हैं तो थोड़ा सा सिक्योर रहिए खुद के तरफ से, क्योंकि ये सब तो बिल्कुल भी नहीं सुनने वाले हैं सब, इन सब से थोड़ा सा दूर ही रहिए और Finence किसी अच्छी कंपनी से कराइए जो कि थोड़ा सा जिसका सर्विस बेस्ड हो।
आज ब्लॉग को शुरू गार्डन से किया था और ख़त्म भी गार्डन में ही कर रहा हूँ। इस ब्लॉग को एंड करने से पहले आज की इस ब्लॉग में जो आप देखे हैं ना Finence से रिलेटेड चीज़ें, अगर वो आप कहीं भी जा रहे हैं, किसी भी तरह की Finence करा रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, आपका डाटा लीक हो सकता है, ताकि आपके साथ ऐसा गलत ना हो। क्योंकि पता है आपके साथ आपका अगर डाटा लीक होता है ना तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। और ख़ासकर अगर आप श्रीराम Finence से गाड़ी या फिर किसी भी तरह की चीज़ें Finence कर रहे हैं तो। बाकी मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करना मत भूलिएगा।